फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे प्लेटेड्स gown और इसे हम ट्रांसपेरेंट नेट पर बनाएंगे। और अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने पाँच मीटर, सैंटून फैब्रिक भी पाँच मीटर लिया है और ये जो नेट फैब्रिक है वो हमने सेवन मीटर लिया है। और यहाँ पर हमने CanCan ली है तीन मीटर। तो इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे, अपर पार्ट की कटिंग करेंगे। तो टोटल लेंथ हमें अपर पार्ट की फिफ्टीन इंच रखनी है। वन इंच इसमें प्लस कर लिया है मार्जिन का, तो सिक्सटीन इंच लेना है। शोल्डर लेना है हमें सेवन इंच, बोट नेक के अकॉर्डिंग इसे हम बनाएंगे। पार्ट लेना है थर्टी थ्री का फोर्थ पार्ट लेना है यहाँ पर और टू इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। यहाँ पर वेस्ट है हमारी हमारी ट्वेंटी सिक्स, उसका फोर्थ पार्ट लिया और दो इंच टू इंच मार्जिन के लिए लिया है और one point five inch tucks के लिए लिया है। साइड से लाइन को ड्रॉ करते हुए वन इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई दी है। इन पार्ट्स को हम कट करेंगे। तो ये हमने फ्रंट और बैक दोनों पार्ट यहाँ पर कट किए हैं। फोर फोल्ड करके हमने इसे रख लिया था। ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। इस तरह से गोलाई देनी है हमें फ्रंट पार्ट में, क्योंकि फ्रंट का हम एक्स्ट्रा कट करते हैं। अभी हमारा Lining Fabric है, इसको हमने डबल बार फोल्ड किया और फिर हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो अब देखिए इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें फिफ्टी सेवन इंच की रखनी थी। और अब हमें यहाँ पर इसकी जो हमारी वेस्ट है वो ले लेनी है। तो वेस्ट है हमारी ट्वेंटी सिक्स इंच की और अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे नाइन इंच पर। ये देखिए जो सर्कल है पूरा वो हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट है और उसमें हाफ इंच प्लस किया है, तो टोटल हमने सेवन इंच लिया है। अब यहाँ पर जो हमारी टोटल gown की लेंथ है वो है फिफ्टी सेवन इंच। ये देखिए फिफ्टी सेवन इंच है। अपर पार्ट हमने फिफ्टीन इंच का लिया है, तो फिफ्टी सेवन में से माइनस करना है हमें फिफ्टीन इंच, तो आता है हमारा फोर्टी टू इंच। तो हमें यहाँ पे फोर्टी टू इंच ही ले लेना है, कुछ ज़्यादा कम नहीं करना है इसमें। जितना हमने फिफ्टी सेवन में से फिफ्टीन इंच माइनस किया उतना ही हमें यहाँ पर मार्किंग करनी है, क्योंकि ये हमारा Main Fabric से लाइनिंग थोड़ा टू इंच का छोटा होता है, तो हमें फोर्टी टू इंच ही लेना है, क्योंकि हम इसे फोल्ड करेंगे तो ये टू इंच छोटा हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसे कट कर लिया। अब यहाँ पर ये जॉइंट लगेगा, तो इस तरीके से हमें ये जॉइंट को रखना है। और यहाँ पर स्ट्रेट हम मार्किंग कर ली है ताकि हम ये स्ट्रेट कट कर लें। यहाँ पर जो गोलाई है हमारी वो हमें गोलाई देनी है और वहाँ पर भी हमें आगे के साइड भी जॉइंट लगाना होगा हमको, क्योंकि फैब्रिक हमारे पास इतना नहीं है, तो साइड का फैब्रिक कट करके हमने यहाँ पर जॉइंट करना होगा। और इसको भी हमने सेटून के साथ कट कर लिया है, तो सेंटून में जॉइंट नहीं आया है।
और ये हमारा Main Fabric है। तो अब देखिए 57 में से माइनस किया था 15 इंच तो 42 इंच आएगा। 42 इंच में हमें वन प्लस कर लेना है मार्जिन के लिए तो 43 इंच पे हम मार्किंग करेंगे इसकी। और यहाँ पर मैंने इसको छः सात बार फोल्ड कर लिया है ताकि हमें कट करने में आसानी रहे। तो हम यहाँ पे 43 43 इंच पे मार्किंग करते हुए इसे कट करेंगे। तो देखिए मैंने इसे कट कर लिया और अब हम स्टिचिंग करेंगे। तो फ्रंट पार्ट भी हमने कट कर लिया लाइनिंग और सेंटून और नेट फैब्रिक के साथ। तो ये वाला पार्ट जो हमने स्टिच कर लिया है सेंटून और नेट के साथ, Lining Fabric किए हैं तो इसकी जो विड्थ है वो हम फोर इंच रखेंगे। लेंथ हम इसकी थ्री इंच रख रहे हैं। एक बॉक्स बनाकर राउंड शेप ड्रॉ करना है। इसकी टोटल लेंथ हम रखेंगे टेन इंच की। आर्मोल की साइड से मार्किंग करनी है फोर पॉइंट फाइव इंच की। दोनों मार्किंग को मिलाते हुए लाइन को ड्रॉ कर लेना है और इसे कट करना है। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया, सेंटर से भी कट कर लेना है इसे। अब जो हमने नेट फैब्रिक और सेंटून फैब्रिक को स्टिच किया था ना, वो उसके ऊपर हमें Lining Fabric रखना है और नेक को स्टिच करना है। तो ये देखिए स्टिच कर लिया, कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर। एक स्टिच हम Lining Fabric के ऊपर से करेंगे और फिर इसके ऊपर से एक स्टिच करेंगे। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। तो इसे हमने स्टिच कर लिया, दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं। अब यहाँ पर नेट फैब्रिक जो हमने लाइनिंग के साथ कट किया था, नीचे के साइड से हमने हाफ इंच इसको एक्स्ट्रा लिया है स्टिचिंग के लिए। जो हम स्टिचिंग कर रहे हैं ना, वहीं से हमने इसको एक्स्ट्रा लिया है और बाकी साइड से एज it is ही लिया है। अब यहाँ पर हमें ये सेंटून फैब्रिक लेना है और इसे यहाँ पर स्टिच करना है, क्योंकि बैक में हम चेन लगाएंगे तो यहाँ पर हमें पहले पट्टी लगा लेनी है। इसको साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है।
और अभी यहाँ पर मैंने ओपन चेन ली है, उसे हम इस तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए इसे हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया। दूसरा पार्ट भी हमें स्टिच कर लेना है दूसरे साइड से। ये देखिए यहाँ से भी हम इसे स्टिच करेंगे। तो जहाँ से आपको इजी बनता है स्टिच करने में वहाँ से आप इसको स्टिच कर सकते हैं। मैंने इसे नीचे के साइड से स्टिच किया है। ये देखिए स्टिच कर लिया। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको कट करेंगे। अब यहाँ पे क्रॉस में पट्टी कट की है नेट फैब्रिक की। डबल करते हुए नेक पर हम स्टिच करेंगे इसे। कट लगाना है पूरे ही नेक पर। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो मैंने यहाँ पे कट भी लगा लिए हैं, फिर हम इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है हमारा। अब फ्रंट पार्ट की नेक की विड्थ हम फोर इंच रखेंगे। नेक की लेंथ हमें यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव इंच रखनी है। बॉक्स बनाकर राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। नेक की जो विड्थ लेंथ है वो सिक्स पॉइंट फाइव इंच रखी, आर्महोल के साइड से फोर पॉइंट फाइव इंच रखा और इस तरीके से शेप दे दिया है। इसे हम कट करेंगे और यहाँ पर जो हमारा नीचे वाला नेक है ना उसको हमें पेपर पेस्टिंग पर भी कट कर लेना है। और तो देखिए पेपर पेस्टिंग को कट कर लिया, उसको पेस्ट भी कर लिया है। अब हमने सेंटून और नेट फैब्रिक को दोनों को साथ में स्टिच किया, उसके ऊपर लाइनिंग रखी है और नेक को हम स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है, पूरे ही नेक पर कट लगाना है। देखिए एक स्टिच हमने पट्टी के ऊपर से कर रहे हैं। बाकी साइड से अब स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे।
तो पहले हम ऊपर के साइड से इसे स्टिच करेंगे। तो हम यहाँ पर पहले रफ स्टिच करेंगे क्योंकि नेट फैब्रिक करेंगे, वहाँ पर हमें डबल स्टिच करना होगा, तो उसे हमें निकाल देना है। तो देखिए यहाँ पर हमने Lining Fabric को स्टिच नहीं किया है। देखिए इस तरह से हमने एक्स्ट्रा लिया इसमें नीचे के साइड से हाफ इंच। इसी तरीके से हमने बैक पार्ट जो है उसका भी नेट जो कट किया था वो भी हम नीचे के साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था। और अब यहाँ से हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए तो हमने इसे स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें इसे फोल्ड करना है, सेंटर पर एक मार्किंग करनी है। इस तरह से पूरी मार्किंग करेंगे। अब टक्स पॉइंट लेना है हमें टेन इंच पर, तो हम थर्टी थ्री साइज़ की बना रहे हैं तो थर्टी फोर तक आप टेन इंच रख सकते हैं टक्स पॉइंट। और यहाँ पर हमने वन वन इंच पे मार्किंग कर लेनी है क्योंकि इतना हमें कफ के सेंटर पर गैप होना चाहिए हमारा। ये देखिए यहाँ पर दूसरा जो कफ लगेगा वो एक इंच के साइड में लगेगा। यहाँ पर हम स्ट्रेट मार्किंग करेंगे। ये देखिए हमारे टक्स पॉइंट हो गए। अब इनकी जो विड्थ है वो 1.5 इंच हमने ली थी, तो 1.5 इंच का हाफ हाफ करते हुए दोनों साइड हमें मार्किंग कर लेनी है। ये देखिए दोनों साइड हमने इस तरह से मार्किंग करते हुए लाइन को ड्रॉ कर लेना है। और अब यही मार्किंग देखिए हमने यहाँ पर सेंटून फैब्रिक पर कर लेनी है। तो हम Lining Fabric को अलग स्टिच करेंगे और सेंटून और नेट फैब्रिक को अलग स्टिच करेंगे क्योंकि हम इसमें पैड लगाएंगे। तो वैसे तो मैंने आपको प्रिंसेस कट पर पैड लगाना बहुत बार बताया, लेकिन आज हम वन टक्स पर पैड लगाएंगे और बहुत ही फिनिशिंग से ये पैड लगेगा, इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आपके बॉडी में ये फिट होगा। तो देखिए इस तरीके से हमने दोनों टक्स लगा लिए हैं और Lining Fabric के भी टक्स लगा लेना है। तो पहले हम इसे डार्क करेंगे।
तो देखिए टक्स हमने यहाँ पर लगा लिए हैं। ये देखिए तो दोनों जो टक्स है वो अंदर के साइड होना चाहिए। ये देखिए अब यहाँ पर जो हमारा पैड है उसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और सेंटर पर एक मार्किंग करेंगे। अब इसे हम यहाँ पर रखेंगे, सेंटर से इस तरीके से इसको अंदर के साइड लेना है और जहाँ पर हमारा टक्स ख़त्म होता है वहाँ पर हमें इसे स्टिच कर लेना है। सेंटर पर रखते हुए ही हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसे स्टिच किया। तो दोनों टक्स इसी तरीके से हमने स्टिच कर लिए हैं और आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी इसे स्टिच करने में, आसानी से ये स्टिच हो जाएगा। बाकी साइड से स्टिच कर लेना है। आर्महोल के साइड पर हमने गोलाई भी दे दी है 0.75 इंच की। और अब हमें यहाँ पर शोल्डर को स्टिच करना है। अब यहाँ पर हमने स्लीव्स को कट नहीं किया था तो उसकी हमने यहाँ पर बैक आर्महोल को मेज़र कर लिया तो 8.5 इंच आया है। स्लीव्स की टोटल जो लेंथ है वो 24 इंच रखी है। नीचे के साइड से हमें इसे फोल्ड नहीं करना है तो हाफ इंच ही आपको एक्स्ट्रा लेना है इसमें। आर्महोल था 8.5 इंच तो 8.5 इंच ले लिया है। 3.5 इंच पर हम स्लीव्स को डाउन करेंगे। स्लीव्स राउंड है हमारा 6 इंच, उसका हाफ लेना है 3 इंच और 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। और यहाँ से लाइन को ड्रॉ करते हुए इसे कट कर लेना है। अब यहाँ पे फ्रंट में शेप दे देना है हमें टू पार्ट्स में। अब यहाँ पर हम इसे स्टिच करेंगे तो हमने जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था वो फ्रंट में स्टिच करना है। दूसरी साइड से भी स्टिच करेंगे, दूसरी स्लीव्स भी स्टिच कर लेना है। और अब यहाँ पर हम जो हमारे यहाँ पर ये नेट फैब्रिक है तो जो लाइनिंग है हमारा वो नेट फैब्रिक पर दिखेगा, तो उसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम स्टिच कर लेंगे ताकि ये नेट फैब्रिक पर ना दिखे। अब फिटिंग लगानी है तो पहले हम यहाँ से एक स्टिच करेंगे। तो जो भी साइड का एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है ना वो आपको कट कर लेना, फिर फिटिंग लगा लेनी है। और अगर स्टिचिंग के बाद भी आपका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक आता है तो उसे आप कट कर सकते हैं।
इसको उल्टा करते हुए एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करेंगे। फिटिंग लगानी है, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, स्लीव राउंड का हाफ लेना है और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगाएंगे। ये फिटिंग लगा ली है हमने इसकी, अपर पार्ट कंप्लीट हो गया। अब ये जो हमारा लाइनिंग था उसमें हमें जॉइंट लगाना है, तो पहले हम यहाँ से स्टिच करेंगे इसे और यहाँ पर भी जो हमने जॉइंट लगाया उसको हमें स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, तो जॉइंट लगाकर हमने इसे स्टिच कर लिया। अब इसका जो बॉटम पार्ट है वो हम फोल्ड करेंगे। तो पहले हमें इस बार इस तरह से फोल्ड करना है, पूरा राउंड में फोल्ड कर लेना है, फिर एक बार और फोल्ड करते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। तो ये देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया है फिनिशिंग के साथ। और अब यहाँ पे देखिए जो हमारी CanCan है उसको हम सेंटर से कट करेंगे। कट करेंगे तो इसके दो पार्ट्स हो जाएंगे, ये देखिए, और दोनों को एक दूसरे के साथ जॉइन कर लेना है और इसमें इस तरीके से बड़ी बड़ी प्लेट्स डाल लेनी है हमें। ये देखिए इस तरह से पूरे ही CanCan पर डालेंगे और नीचे से हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो पहले आपको फोल्ड करना है, फिर आपको CanCan पर प्लेट्स डालनी है। तो देखिए हमने यहाँ पर प्लेट्स डाल ली हैं। अब इसकी जो लेंथ है वो टोटल 18 इंच है। तो अब हम जो मार्किंग करेंगे Lining Fabric पर वो 19 इंच पर करेंगे, एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम इसमें। तो हमें यहाँ पर पूरे ही सर्कल पर 19 इंच पर मार्किंग कर लेनी है। तो ये देखिए पूरे ही सर्कल पर इस तरीके से मार्किंग करनी है हमें। और अभी CanCan को जहाँ पे हमने मार्किंग की है वहाँ पर हमें इस तरीके से स्टिच कर लेना है। तो देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया और अभी सेंटून फैब्रिक को भी हमने फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। और अब जो प्लेट्स हम जो नेट फैब्रिक पर प्लेट्स डालनी है तो वो हमें बहुत ही घनी घनी और बहुत ही छोटी छोटी प्लेट्स डालना है हमें पूरे ही फैब्रिक पर। जितना भी हमारा फैब्रिक है उस पर पूरे पर इस तरीके से प्लेट्स डालेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्लेट्स को डाल लिया और प्लेट्स हमने हमारे वेस्ट के अकॉर्डिंग डाली है, जितनी हमारी वेस्ट है उतना ही डाला है। साइड से हमने इसमें फिटिंग लगा ली है। और अब यहाँ पर हमारा जो फ्रंट पार्ट है इसको इसके अंदर रखना है और इस तरीके से पूरे राउंड पर हमें स्टिच कर लेना है।
फ्रेंड्स, राउंड में हमने इसे स्टिच कर लिया है तो gown बनकर हमारी कंप्लीट हो गई है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.